Hello and welcome to my channel. So आज हम ये ड्रेस करने वाले हैं कलर। अगर आपको ड्राइंग सीखना है, इसकी स्केचिंग देखनी है तो click to the I button for the drawing. और uh, आइए आगे बढ़ते हैं कलरिंग में। तो बेस हमने ब्लू कलर से uh, किया है। ये मैंने यहाँ पे कोबाल्ट ब्लू यूज़ किया है। वाटर कलर का जो कोबाल्ट ब्लू होता है वो हमने बेस के लिए यूज़ किया है। आपको कोई कलर मिक्स नहीं करना है। फिर मैंने ब्राउन पेंसिल कलर का यूज़ किया है यहाँ पर। ध्यान रखिए, आपको अगर जानना है कौन से ब्रांड का कलर मैं यूज़ करती हूँ और कौन से पेंसिल कलर यूज़ करती हूँ, please click the I button, आपको डिटेल में मटेरियल मिल जाएगा। सो, हम यहाँ पे पहला शेड दे रहे हैं हमारा ब्राउन कलर यूज़ करके। सो ब्राउन पेंसिल कलर से हम शेड कर रहे हैं इसको, और फिर मैं पानी को मिक्स करके जो हमारा ब्लू है उसको uh, ये ब्राउन के साथ मिक्स कर रही हूँ ताकि दोनों कलर आपस में मर्ज हो जाएं। अब मैं यहाँ वाइट पोस्टर कलर का यूज़ कर रही हूँ और डबल ज़ीरो ब्रश का यूज़ कर रही हूँ यहाँ पर जो कलर जो पैटर्न है उसको ऐड करने के लिए। ये यहाँ पर क्रिस क्रॉस लाइंस हैं जो कि इस ड्रेस में आए हैं। तो सबसे पहले जो हमारे हॉरिजॉन्टल लाइन है मैं वो बना रही हूँ एंड then vertical line बना रही हूँ। अब आप देख सकते हैं कि मैं पार्ट्स में लाइन बना रही हूँ, मतलब पूरे ड्रेस में मैंने एक साथ लाइन नहीं खींचा है। मैं पार्ट्स में आप देख सकते हैं जहाँ जहाँ जो जो फोल्ड्स हैं उस उस फोल्ड्स में जाकर मैं लाइन ड्रॉ कर रही हूँ। जैसा कि आप देख सकते हैं पहला पार्ट ड्रॉ हुआ तो उसमें वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल लाइन दोनों मैंने बनाए। अब मैं दूसरे पार्ट में जाकर वर्टिकल एंड हॉरिजॉन्टल लाइन दोनों ड्रॉ कर रही हूँ। So I am drawing the lines in parts, vertical and horizontal lines, and depending on the parts I am filling lines on all the parts individually. Uh, it's because that we have to consider the folds, we cannot go beyond the folds. मतलब अगर ड्रेस में फोल्ड्स हैं तो आप जो है उन फोल्ड को कंसिडर करके आप उसमें लाइन ड्रॉ करेंगे। ऐसा नहीं होता है कि आप एक साथ पूरे ड्रेस में लाइन बना दो, आप ये काम नहीं कर सकते हो। So, so keep in mind you have to go in the folds and you have to draw the lines in parts. And you can see the poster colour is coming over the shading. जो हमने शेडिंग की है उसके ऊपर आ रहा है पोस्टर कलर, uh, वो कवर हो रहा है। एक तरह से आप देख सकते हैं बिल्कुल जाले वाला स्ट्रक्चर बन चुका है because of the poster colour. Double zero brush I am using here. अगर अगेन uh, आप मटेरियल रिक्वायरमेंट देख सकते हैं कि कौन से ब्रांड का ब्रश यूज़ कर रही हूँ मैं। सो uh, uh, इस तरीके से आपको डिज़ाइन को कवर करना है। सबसे पहले डिज़ाइन से पूरे ड्रेस को कवर करना है। Now we will again use the brown colour, क्योंकि जैसे मैंने बताया कि इसमें जाली का स्ट्रक्चर बन गया था because of the poster colour. अब हम दोबारा से इसमें शेडो ऐड करेंगे जहाँ जहाँ पर हमको पैटर्न कम दिखाने हैं। Wherever we want the pattern to be seen less, we are covering it again with the brown colour pencil. And now we are doing the footwear. Footwear में नॉर्मल मैंने येलो के साथ ऑरेंज मिक्स किया है और फुटवेयर को नॉर्मल कलर करके उसमें थोड़े बहुत छोटे से पैटर्न मैंने डाले हैं, पैटर्न ऐड किया है। Now it's time to colour the phone. Basic black में थोड़ा सा वाइट मिक्स करके मैंने कलर बनाया है और uh, या नीचे में थोड़ा सा शेड ऐड करेंगे, फाइनली फाइनल टच देंगे यहाँ पे डिज़ाइन को। सो होपफुली आपको ये डिज़ाइन अच्छा लगा होगा। बहुत ही सिंपल डिज़ाइन है, कोई भी कर सकता है ड्राइंग। आप पहले वाले वीडियो से सीख लेना और आप कलर करना। आप मुझे इंस्टाग्राम पे टैग कर सकते हो इस ड्राइंग के साथ। Thank you so much for watching this video. Like, share and subscribe and comments में मुझे बताइए कि आपको ये ड्राइंग कैसा लगा एंड आप इंस्पायर हुए या नहीं इस ड्राइंग को करने के लिए। So thank you so much. I will see you in the next video.